हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि झारखंड आईटीआई में सेकेंड राउंड की काउंसलिंग हुई थी, उसका एडमिशन डेट भी समाप्त हो चुका है। तो जिनका सेकेंड राउंड काउंसलिंग में एडमिशन नहीं हो पाया तो उनके लिए क्या थर्ड राउंड का काउंसलिंग होगा? तो देखिए, मेरे पास जो एक नोटिस है, उस ये नोटिस ऑफिशियल नोटिस है। ये नोटिस क्या है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन मुझे अब लग रहा है कि थर्ड राउंड का जो काउंसलिंग है जो jceceb कराती वो अब नहीं होगी, ऐसा संभावना लग रहा है। क्योंकि मेरे पास जो नोटिस है वो ये नोटिस आप देख सकते हैं, झारखंड सरकार श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान कुजरा और यानी कि लोहरदगा जिला के अंतर्गत में एक सरकारी आईटीआई है जो कि आपका कुजरा है, कुजरा में है, कुड़ू में है और एक महिला आईटीआई है। तो इसके द्वारा एक अधिसूचना, एक नामांकन सूचना जारी किया गया है। तो अब कैंडिडेट क्या करें, थर्ड राउंड काउंसलिंग में क्या उनका एडमिशन जिनका नहीं हो पाया क्या उनका एडमिशन होगा या नहीं होगा, अगर होगा तो किस तरीके से होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो सूचना, जो नोटिस आई है, अब थर्ड राउंड का काउंसलिंग नहीं होगा लेकिन आपका एडमिशन हो जाएगा। अब आपको डायरेक्ट ही आपको उस कॉलेज में नामांकन हो सकती है। हालांकि अलग-अलग कॉलेज के द्वारा ये नोटिस अलग-अलग जारी किया जा सकता है, यानी कि आपको खुद से संपर्क करनी चाहिए। आपको जिस कॉलेज में नामांकन लेनी है उस कॉलेज में आप खुद से उस जाके संपर्क करें अपना नज़दीक का जो आ, सरकारी आईटीआई कॉलेज में जिसमें आप नामांकन लेना चाहते हैं। क्योंकि यहाँ पे कुजरा लो, लोहरदगा जिला के अंतर्गत जितने भी तीन सरकारी आईटीआई कॉलेज हैं, दो आ, आपका एक है कुजरा गांव में और एक आपका कुड़ू में है और एक महिला आईटीआई जो कि लोहरदगा में ही है। तो यहाँ पे नोटिस दिया गया है डायरेक्ट नामांकन के लिए। यहाँ पे नोटिस में आप देख सकते हैं कि इसमें कहा जा रहा है कि शैक्षणिक सत्र, ये जो नोटिस है आपका जारी किया गया है आज के ही दिन, यानी कि सॉरी तीन बारह दो हज़ार बीस, यानी कि तीन दिसंबर के उस आ, अनुपालन में शैक्षणिक सत्र बीस इक्कीस बाईस यानी कि दो वर्षीय कोर्स के लिए जो आपका सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यथा कुजरा लोहरदगा महिला आईटीआई लोहरदगा में नामांकन हेतु jceceb के द्वारा सेकेंड ऑनलाइन काउंसलिंग के समाप्ति के उपरांत, जी हाँ, सेकेंड जो ऑनलाइन काउंसलिंग हो रही थी उसके समाप्ति के उपरांत बचे हुए सीटों पर निमांकित व्यवसाय में प्रवेश के निमित्त इच्छुक पुरुष महिला उम्मीदवार से लिखित यानी कि आवेदन आपका डायरेक्ट आवेदन मांगा जा रहा है, यानी कि सेकेंड राउंड जो काउंसलिंग हुई उसमें एडमिशन जो हो गया, जो सीट रह गया उसके लिए थर्ड काउंसलिंग नहीं होगी। आप डायरेक्ट उस संस्थान में जाके नामांकन ले सकते हैं। नामांकन लेने के लिए आपको करना क्या होगा, तो आपको यहाँ पे इसी लेटर में एक आवेदन पत्र दिया गया है, उसे आप निबंधित डाक, स्पीड पोस्ट या हाथों हाथ उस संस्थान में जाकर आप जमा कर सकते हैं या आप एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता है, जो आपको पता है, अगर आप वेल्डर से हैं तो आठवीं पास आपका न्यूनतम होना चाहिए। अब किसी किसी में आपको जनरली सभी आईटीआई में मिनिमम टेंथ पास होना चाहिए। आप टेंथ या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन भी किए हैं तो चलेगा, लेकिन मिनिमम टेंथ पास होना चाहिए, जैसे फिटर, इलेक्ट्रिशियन, टर्नर, इन सभी ट्रेडों के लिए। उसके बाद यहाँ पे आयु अर्हता भी बता दिया गया है। इसका जो पीडीएफ है मैं अपने डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड करके सभी चीज़ें अच्छे से पढ़ लें, ठीक है। अब देखिए आपको कितने कितने सीटें यहाँ पे बची हुई हैं। यहाँ पे लोहरदगा जिला के अंतर्गत जितने भी सरकारी आईटीआई हैं उनका सिर्फ बात करेंगे। तो इस तरह से आप, आप ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि आप जहाँ एडमिशन चाहते हैं, यदि वहाँ पे सीट खाली रही, खाली होंगी तो वहाँ पर भी इस तरह का अधिसूचना निकली होगी या निकाली ज़रूर जाएगी। तो वहाँ पे जाकर क्या करें, संपर्क करें फ़ोन पे या जाके आप संपर्क करें। मेरा इस वीडियो बनाने का मकसद ये है। बाकी आप यदि लोहरदगा ज़िले के आसपास के हैं, लोहरदगा ज़िला में आप नामांकन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आके संपर्क कर सकते हैं या इस पीडीएफ में जो आवेदन पत्र दिया हुआ है उसे भर के आप कॉलेज जा सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे क्या-क्या सीटें, कितनी कितनी सीटें कौन से ट्रेड में हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इलेक्ट्रिशियन। दोस्तों जो भी सरकारी कॉलेज है झारखंड के अंतर्गत वो एनसीवीटी के अप्रू-, अप्रूवल के द्वारा चलती है। तो इलेक्ट्रिशियन दो वर्ष का कोर्स है, इसमें आपका यूआर, यूआर यानी कि जनरल में एक सीट खाली है, ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकल व्हीकल सेक्शन के जो कैंडिडेट हैं उनको टेन परसेंट जो आरक्षण मिलता है वे वहाँ पे लगभग सारी सीटें खाली हैं। तो यदि आप आते हैं इस कैटेगरी में तो आपको यहाँ पे नामांकन मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप आएंगे तो ही आपका नामांकन मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। जो पहले आएगा उनका नामांकन यहाँ पे होगा, क्योंकि सीटें जितनी है उसी सीटी पे, उन्हीं सीटों पे एडमिशन होना है।
तो एसटी कैटेगरी में इलेक्ट्रिशियन में एक सीट खाली है, बाकी किसी सीट यहाँ कहीं पे सीट नहीं है। टोटल देख सकते हैं यहाँ पे पीएच के ये में एक सीट है और एसएमक्यू जो आपका मिलिट्री सर्विस के अंतर्गत में आता है उसके लिए एक सीट है। तो टोटल यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन के लिए आठ सीट खाली है। उसी तरह से फिटर के लिए टोटल इकतीस सीट है। आप कैटेगरी वाइज इसका स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं या इसका पीडीएफ भी हमारे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो देख सकते हैं इन इन ट्रेडों पे यहाँ पे इतने इतने सीटें खाली हैं। उसके बाद औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान कुड़ू, जो कि आपका कुड़ू चंदवा रोड में स्थित है, यहाँ पर भी आपका electrician, fitter, mechanic, diesel, welder, इन चारों ट्रेडों पे ये ये सीट खाली है। तो कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं और या तो इसका स्क्रीनशॉट लेके आप रख सकते हैं, उसके बाद आप श्योर होके आप संस्थान में जा सकते हैं नामांकन के लिए। उसके बाद महिला औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान लोहरदगा, इसमें सिर्फ केवल महिला उम्मीदवारों के लिए सीटें हैं। तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक और स्विम टेक्नोलॉजी, यदि कोई महिला अभ्यर्थी कोई गर्ल्स नामांकन लेना चाहती है लोहरदगा में इन ट्रेडों पे, तो आप एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टोटल तेईस सीट इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में और स्विंग टेक्नोलॉजी में टोटल बीस सीट यहाँ पे खाली है। तो यहाँ पे जो आपका रेसिडेंशियल चाहिए, जो जाति चाहिए, जो इसके कैटेगरी के बिलोंग करते हैं, जनरल कैटेगरी के लिए कोई किसी तरह का का सर्टिफिकेट नहीं लगता है, वो आप लेके डायरेक्ट सारे डॉक्यूमेंट लेके आप जा सकते हैं। यानी कि काउंसलिंग एडमिशन के लिए जो जो डॉक्यूमेंट लगती है उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, मैंने बार बार डिस्कस किया है। तो उन वीडियो को देख के जनरली आप मैट्रिक का आपका सीएलसी यानी कि रेसिडेंशियल कास्ट, उसके अलावा आपका जो सीएलसी होता है, टीसी होता है, जहाँ तक आप पढ़े हैं वहाँ का करंट का आपका टीसी आपको लेके यहाँ पे सारे सर्टिफिकेट लेके आप जा सकते हैं। बाकी क्या क्या सर्टिफिकेट लगेगा यहाँ पे आपका क्लियरली बताया गया है, तो इसे आप पढ़ सकते हैं, इसके अनुसार अपने डॉक्यूमेंट को मैच करा के आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे आपका एड्रेस दे दिया गया है, अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें। उसका अब बात करते हैं कि आवेदन करने का लास्ट डेट आपको कितने तारीख तक ये करना है, आवेदन कर देना। तो अंतिम तिथि का जो समय है वो 20 जनवरी 2021 के शाम 5 बजे तक आप यहाँ पे आकर अपना आवेदन दे सकते हैं। या यहाँ पे जो नंबर दिए गए हैं इस नंबर का भी आप स्क्रीनशॉट लेकर इसमें आप डायरेक्ट सीधी बात या व्हाट्सएप की सहायता से आप जानकारी पा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये नोटिस के सहारे आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है नहीं होने वाली है। अब बचे हुए सीटों पे जो है अब Direct Admission होगी, इसीलिए आप वहाँ पे उस संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो यहाँ पे आवेदन पत्र दिया हुआ है, इसी आवेदन पत्र को भरकर, खुद से भरकर आपको इसे लेकर जाना है। तो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नए अपडेट्स में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।